दोस्तों, डेट है आज की हमारी 26 दिसंबर 2020 और स्टार्ट करेंगे आज की आंसर राइटिंग। और जैसा कि आप सबको पता है, हम डिस्कस कर रहे थे topic function and responsibility of union and state, parliament and state legislature. और उसके अंदर में हमारे काफ़ी सब टॉपिक हैं, जैसे सेवन शेड्यूल है, लेजिस्लेटिव फंक्शन के अंदर में हमारे पास वेरियस एक्ट आते हैं, फाइनेंशियल फंक्शन के अंदर में कैसे डिवोल्यूशन होगा, ग्रांट मिलेगी, तो इस टाइप के काफ़ी सारे प्रोविजंस एंड हमारे वेरियस सब टॉपिक इसके अंदर में आते हैं। तो ये सब हम कवर कर रहे हैं, वन बाय वन इनको देख रहे हैं, क्योंकि ये वाला टॉपिक थोड़ा बड़े वाला है और इंपॉर्टेंट भी है, तो इसके कारण इसके हम काफ़ी सारे क्वेश्चन देख रहे हैं। तो उसी के अंदर में हम एक और क्वेश्चन देखेंगे। तो हमारा आज का क्वेश्चन है, in the light of various controversies critically examine the role of speaker in parliamentary democracy. तो इसमें सेंट्रल थीम क्या है? रोल ऑफ स्पीकर, ठीक है। और पेरीफ्री के ऊपर क्या है, मतलब बेसिकली सेंटर में क्या लिखना है, रोल लिखना है और साथ में कंट्रोवर्सीज को लिखना है। अब इसके अंदर में आप सॉल्यूशन दे सकते हो, वे फॉरवर्ड दे भी सकते हो, नहीं भी दे सकते हो, उसके लिए कोई नेसेसरी नहीं है, क्योंकि बेसिकली आपको ये देखना है मेन थीम क्या है इसकी। मेन थीम है कंट्रोवर्सी हो रही है रिसेंट के अंदर में, उसके आधार के ऊपर स्पीकर का क्या रोल होना चाहिए उसके बारे में हमें बताना चाहिए। तो स्पीकर को कैसे परफॉर्म करना चाहिए, इतनी सारी कंट्रोवर्सीज हो रही हैं, ये क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है, तो इसके बारे में हमने आंसर करना है। लास्ट में अगर आप देना चाहो वे फॉरवर्ड के अंदर में तो वो भी आप दे सकते हो, ठीक है, कि क्या क्या चीज़ें इसके अंदर में की जानी चाहिए, किसी कमीशन के द्वारा कुछ बोला गया, लेकिन वो यहाँ पे अननेसेसरी है। तो यहाँ पे हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। स्पीकर की बात करते हैं तो स्पीकर हेड होता है हमारा लोकसभा के अंदर में, वो हमारी जो भी प्रोसीडिंग्स होती हैं उनका वो अध्यक्षता करता है। और स्पीकर जो है डिग्निटी और फ्रीडम रिप्रेजेंट करता है हाउस की। बेसिकली काफ़ी इंपॉर्टेंट हमारा पोस्ट होता है हमारा स्पीकर का, और जो कि पर्टिकुलर मतलब हाउस के अंदर में जो भी चीज़ें होंगी, अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप परमिशन लोगे उनसे, हाउस के अंदर में कौन कौन सी चीज़ें कब की जाएंगी, किसको कितना टाइम डिस्कशन के लिए मिलेगा, वो सारे काम किए जाते हैं स्पीकर के द्वारा। और स्पीकर बेसिकली इंडिया में तो रूलिंग पार्टी से होता है, लेकिन स्पीकर को एक्सपेक्ट किया जाता है, उसको एक्सपेक्ट करते हैं कि वो रूलिंग पार्टी के फेवर में काम ना करे, because speaker के पास काफ़ी सारी पावर्स होती हैं और वो इम्पार्शियल होकर भी काम कर सकता है या अपनी पॉलिटिकल पार्टी को फेवर कर सकता है। और ऑब्वियस ही बात है वो पॉलिटिकल पार्टी को फेवर करता है इंडिया के केस के अंदर में, ठीक है, तो उसी के लिए उसको क्रिटिसाइज़ किया जाता है। तो रोल क्या हो सकता है स्पीकर का, ये लक्ष्मीकांत है, प्योर लक्ष्मीकांत के अंदर में रोल वगैरह वहाँ से आप लिखोगे, प्लस जो कॉन्ट्रोवर्सीज हैं वो करंट अफेयर से उठाओगे, तो इसी टाइप के क्वेश्चन बनते हैं हमारे। जैसे ये उसके बाद में बजट के ऊपर बन सकता है, बजट की प्रोसेस बताओ पूरी, तो ये बेसिक काइंड के क्वेश्चन होंगे, ठीक है, उनके बारे में हमें स्टडी करना पड़ेगा इस ट्रेंड के अनुसार। और पार्लियामेंट, स्टेट लेजिस्लेचर, लक्ष्मीकांत में जो भी टॉपिक हैं, जैसे मनी बिल किसको बोलेंगे उसके बारे में स्टडी करना पड़ेगा, ऑर्डिनरी बिल और मनी बिल में क्या डिफरेंस है, वो भी प्रीलिम के लिए तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन मेंस के लिए भी अब ये इंपॉर्टेंट हो चुके हैं। यूपीएससी इस टाइप से क्वेश्चन पूछ रही है।
तो रोल ऑफ स्पीकर है स्मूथ प्रोसीडिंग हो हाउस की, ठीक है, तो वो प्रिसाइड करता है उसके ऊपर में हाउस की प्रोसीडिंग में। अगर जॉइंट सीटिंग होती है हाउसेस की तो उसके ऊपर भी हमारा स्पीकर प्रिसाइड करेगा। फिर वो डिसिप्लिन बनाएगा लोकसभा के अंदर में, डिसिप्लिन मेंटेन करते करके रखता है वो। अगर कोई डिसरप्ट करता है हमारी हाउस की प्रोसीडिंग को तो उसको वो कह सकता है कि आपको बाहर जाना पड़ेगा, या फिर उसको निष्कासित भी किया जा सकता है, उसको आउट किया जा सकता है, सस्पेंड किया जा सकता है उसको कि आप चार दिन के लिए हाउस के अंदर में नहीं आ सकते, तो वो किया जा सकता है इसके द्वारा। फिर फिक्स करता है एजेंडा हाउस का, हाउस क्या करने वाला है एक पर्टिकुलर दिन के अंदर में उसको फिक्स करता है। ऑब्वियस सी बात है ये गवर्नमेंट का नुमाइंदा है तो गवर्नमेंट के साथ में मिलके हमारी कमेटी जिसका नाम है बिजनेस कमिटीज़, उसके जिसका ये हेड होता है उसके साथ मिलके ये डिसाइड करता है कि एक्चुअल में क्या किया जाना चाहिए, कितने घंटे के अंदर में कौन सी प्रोसीडिंग होगी, फिर डिस्कशन होगी हमारे पास में, तो ये सब चीज़ें डिसाइड करता है। फिर अगर आपने क्वेश्चन पूछना है तो आप परमिशन मांगते हो। बिजनेस जो भी हाउस के अंदर में चीज़ें करनी है, कोई आपने बिल इंट्रोड्यूस करना है, मोशन मूव करने हैं, उसके लिए स्पीकर की परमिशन लेनी पड़ती है। और हमारे स्पीकर के पास एक और पावर होती है जिसको बोलते हैं एडजर्नमेंट की पावर। तो उसके तहत स्पीकर हाउस को सस्पेंड कर सकता है टेम्प्रेरी रूप से, और उसके लिए अगर मान लो कोरम नहीं है तो वो कर सकता है, या कोई डिसरप्शन हो रही है, इनडिसिप्लिनरी बिहेवियर हो गया है, तो स्पीकर बोलेगा कि एडजर्न कर दिया जाता है, दो घंटे के लिए एडजर्न कर रहा हूँ मैं इसको, और दो घंटे के बाद में फिर मिलेंगे, या दो दिन के लिए एडजर्न किया जा रहा है मेरे द्वारा और इसको फिर करेंगे, ठीक है। उसके बाद जो क्रिटिसिज्म रिसेंट में किया जाता है वो इम्पार्शियलिटी को लेके किया जाता है। जो हमारा स्पीकर है एक्चुअल के अंदर में वो दोनों पक्षों को, हमारी जो रूलिंग पार्टी और जो अपोजिशन पार्टी है इतनी सारी, उन सबको साथ लेके चलने का नाम है। उन सब के साथ में स्पीकर के ऑफिस को चलना चाहिए। लेकिन एक्चुअल के अंदर में क्या हो रहा है, एक्चुअल के अंदर में कई बार ये फेवर करता है पॉलिटिकल पार्टीज़ को। जिस पॉलिटिकल पार्टी का स्पीकर है उसको फेवर करता है। फेवर कैसे कर सकता है, उनको ज़्यादा टाइम दे देगा डिस्कशन के करने के लिए, ठीक है। दूसरों के बिल वगैरह का इंट्रोड्यूस ही नहीं होने देगा, उनके मोशन को इंट्रोड्यूस होने से इनकार कर देगा। जैसे अगर वो कहेंगे कि हमें आ, किसी पर्टिकुलर मुद्दे के ऊपर में डिस्कशन करनी है, तो उसके ऊपर में उस टाइप का मोशन इनके इसके द्वारा नहीं जारी करने दिया जाएगा। तो वैसी चीज़ें इसके द्वारा की जा सकती हैं। फिर एंटी डिफेक्शन लॉ के अंदर में ये सब चीज़ें वैसे तो आपने मतलब अगर पहले एक बार पढ़ चुके हैं तभी आपको ये समझ आएंगी, अदरवाइज़ फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं तो, तो फिर डिफिकल्ट लगेगा यहाँ पे, क्योंकि मैं शॉर्ट वीडियो के अंदर में इसको कंप्लीट कर रहा हूँ। एंटी डिफेक्शन लॉ के अंदर में अगर आप डिफेक्ट करते हो अपनी पॉलिटिकल पार्टी से, एक पॉलिटिकल पार्टी से जंप करते हो दूसरी पॉलिटिकल पार्टी में, तो एंटी डिफेक्शन लॉ के तहत आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। और डिस्क्वालीफाई करने की जो हमारी टॉप मोस्ट अथॉरिटी है जिसको क्वेश्चन नहीं किया जा सकता वो है स्पीकर, ठीक है। तो ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ कि वो हमारी टॉप मोस्ट है, final authority, but supreme court intervene करता है। अब ये जो है स्पीकर, इसके ऊपर कई बार इल्ज़ाम लगते हैं, कई बार ये जल्दी एक्सेप्ट कर लेता है, कई बार एक्सेप्ट नहीं करता, because कोई टाइमलाइन वहाँ पे नहीं बताई डिस्क्वालिफिकेशन कब ये करेगा, किस पोजीशन में करेगा, तो उसके लिए कई बार रूलिंग पार्टी को फेवर किया जाता है, हमारी स्टेट्स के अंदर भी और सेंटर के अंदर भी।
फिर हमारे स्पीकर के पास में काफ़ी सारी पावर्स भी होती हैं। जैसे एक पावर है, इसको स्पीकर डिसाइड करता है कौन सा बिल मनी बिल है कौन सा नहीं। तो बेसिकली मनी बिल कौन सा बिल, ऐसा बिल जिसको स्पीकर बोलते हैं ये मनी बिल है। तो कई बार ऐसे ऐसे बिल भी पास कर दिए जाते हैं जिसके अंदर में मनी बिल का कोई नामो निशान नहीं होता। तो आप मनी बिल का एक कंपोनेंट होगा उसमें और दूसरे कंपोनेंट में जो भी मर्जी होगी आपको उसको साथ में चिपका के डाल दोगे। अब उससे होता यह है कि मनी बिल को राज्यसभा के पास में कोई पावर नहीं होती कि वो उसको रोक पाए। उस केस में लोकसभा में अगर आपकी मेजोरिटी है तो आप आराम से बिल को पास कर सकते हो। राज्यसभा में आपको बिल के बारे में कोई भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। अब राज्यसभा को बाईपास करने के लिए इस चीज़ का सहारा लिया जाता है और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा भी इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोला गया है कि आप ऐसा नहीं कर सकते, और हमारी सरकार के द्वारा आधार बिल को इस तरीके से पास किया गया था एज अ मनी बिल। ठीक है, फिर हमारे पास में जो स्पीकर का डिसीजन है उसको रिव्यू नहीं किया जा सकता। अदर जो हमारी कंट्रीज़ हैं जैसे अमेरिकन सिस्टम में तो एक कमेटी होती है उसके पास आप अपील कर सकते हो स्पीकर के डिसीजन को, लेकिन इंडियन केस में वो फाइनल अथॉरिटी है। अब अगर वो रूलिंग पार्टी के फेवर में काम कर रहा है तो फिर हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होने वाली हैं। अब इस केस के अंदर में नेक्स्ट आता है हमारे पास में डिसरप्शन इंक्रीज़ होना, हाउस के अंदर में डिसरप्शन इंक्रीज़ होना, उसके कारण हाउस का जो टाइम था अब डिसरप्शन के अंदर में कुछ वेस्ट हो गया, तो अब जो बचा हुआ टाइम है उसको स्पीकर इस तरीके से अरेंज कर देगा जिसके अंदर में कम से कम क्वेश्चन पूछे जा सकें रूलिंग पार्टी से। हमारी अपोजिशन ना पूछ पाए कि चाइना बॉर्डर के ऊपर क्या हो रहा है, फार्मर प्रोटेस्ट क्यों हो रहे हैं, उसको कम से कम वो टाइम उसके अंदर में डिक्रीज़ कर देगा। तो ये भी हमारे पास में एक कंडीशन आएगी जिसके अंदर डिसरप्शन के समय हमारी रूलिंग पार्टी को फेवर किया जाएगा। और दूसरा जो फेवर किया जा सकता है वो किया जा सकता है अगर स्पीकर ज़्यादा पनिशमेंट दे अपोजिशन को, अगर वहाँ पे मान लो शोर शराबा किया जा रहा है तो वो रूलिंग पार्टी को हो सकता है थोड़ी कम पनिशमेंट दे, उसको बोले कि आपको दो घंटे के लिए सस्पेंड करते हैं, और जो हमारा दूसरा पर्सन है उसको बोला चार दिन के लिए सस्पेंड करते हैं। तो ये सब चीज़ें भी हमारे पास में स्पीकर की देखी जाती हैं। अब यहाँ पे जैसे मैंने बोला आप कंक्लूजन के अंदर में ये भी बता सकते हो वे फॉरवर्ड हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, या इसके अंदर में डाल सकते हो चीज़ों को, ठीक है। तो ये सब चीज़ें उसको नहीं करनी चाहिए, ये हमारा मेन मुद्दा है इसके अंदर में, ठीक है। तो हम कंक्लूजन करेंगे, इसमें बोलेंगे पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में स्पीकर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, और ये जो है डेमोक्रेसी को एक इम्पार्शियल तरीके से और पार्लियामेंट के अंदर प्रोसीडिंग को इम्पार्शियल तरीके से चला के एक ट्रस्ट कायम बना के रखता है हमारी जनता का, हमारी लेजिस्लेचर के अंदर में। तो यहाँ पे ये वाला टॉपिक हमारा ख़त्म होता है। ऐसे ही हम इन सब क्वेश्चंस को देखेंगे वेरियस हमारे जो सेक्शन के अंदर आते हैं, और इससे एक तरीके का पहले तो आपको आइडिया हो जाएगा किस तरीके के हमारे पास में सिलेबस में टॉपिक डिवाइडेड है। दूसरा आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे, तो काफ़ी सारे क्वेश्चन भी आपके पास होंगे और ये भी होंगे। तो आराम आराम से अगर प्रैक्टिस करते रहोगे तो इसके ऊपर आपको ज़्यादा कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। लास्ट के अंदर में एक टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो, कहीं से भी टेस्ट सीरीज़ वगैरह ज्वाइन कर सकते हो और आराम से वहाँ से पढ़ के आपका काम बन जाएगा, ठीक है। लेकिन डेली करोगे तो इसका फ़ायदा है, और साथ में स्टडी भी कर लो। अगर टॉपिक आप स्टडी नहीं कर पाते तो इसी टॉपिक को स्टडी कर लो, रोल ऑफ स्पीकर। तो ये जो टॉपिक है, जैसे हमारा पार्लियामेंट वाला टॉपिक लक्ष्मीकांत में, जब प्रीलिम के लिए रिवाइज़ कर रहे हो तो इस कंटेक्स्ट में रिवाइज़ करो कि आपको मेंस भी लिखना है उस टॉपिक से, तो उससे आपका अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा। और अपना ध्यान रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर में। Thank you.